How creature move class three की एक कविता NCERT की। चलिए इसको पढ़ते हैं। Let us start it. How creature move class three is one such poem which beautifully delineate how different living creature such as animals, birds, boys and girls have more fun moving around. जीव कैसे चलते हैं कक्षा थ्री की एक ऐसी कविता है जो खूबसूरती से चित्रित करती है कि विभिन्न प्राणी जैसे कि जानवर, पक्षी, लड़के और लड़कियां कैसे घूमने में आनंद लेते हैं। The lion walks on padded paw. Padded मतलब होता है गद्देदार, पाव मतलब होता है पंजा। शेर जो है गद्देदार पंजे पर चलता है। The squirrel leap from limb to limb. Leap मतलब होता है छलांग लगाना, लिम्ब मतलब होता है अंग, मतलब गिलहरी जो है एक अंग से दूसरे अंग तक छलांग लगाती है। While flies can crawl straight up a wall. Fly मतलब होता है मक्खी, क्रावल मतलब होता है रेंगना, स्ट्रेट मतलब होता है सीधा, वॉल मतलब होता है दीवार, जबकि मक्खियां सीधे दीवार पर रेंग सकती हैं। And seals can dive and swim. Seal मतलब होता है एक स्तनधारी जीव है जिसको सील बोलते हैं। Can dive मतलब होता है गोता लगाना, एंड स्विम मतलब होता है तैरना, और मोहरें गोता लगा सकती हैं और तैर सकती हैं। The worm he wiggles all around. Wiggle का मतलब होता है घूमना, मतलब कीड़ा जो है वह कीड़ा जो चारों ओर घूमता है। The monkey swings by his tail. Monkey मतलब होता है बंदर, स्विंग मतलब होता है झूला, झूलना, टेल मतलब होता है पूंछ से, तो क्या होता है बंदर अपनी पूंछ से झूलता है। And birds may hop upon the ground. Birds मतलब होता है चिड़िया, हॉप मतलब होता है कूदना, ग्राउंड मतलब होता है जमीन, पक्षी जमीन पर कूद सकते हैं। और spread their wings and sail. Spread मतलब होता है फैलाना, देयर मतलब होता है उनका, विंग मतलब होता है पंख, या अपने पंख फैलाकर तैर सकते हैं। फैलाकर तैरने का मतलब होता है कि अपने पंख फैलाकर पक्षी जो है आकाश में उड़ सकते हैं। बट बॉयज़ एंड गर्ल्स, लेकिन लड़के और लड़कियां, हैव मच मोर फन, और लड़के और लड़कियां और अधिक मजा लें। फन मतलब होता है आनंद। लीप एंड डांस, लीप का मतलब होता है छलांग लगाना, कूदना, डांस मतलब होता है नाचना। वे उछलते हैं, कूदते हैं और नाचते हैं। एंड वॉक एंड रन, और टहलते हैं और दौड़ते हैं। How creature move में कवि यह आश्चर्य करता है कि मनुष्य को छोड़कर अन्य सभी प्राणी अपनी गतिविधियां करने के लिए कैसे चलते हैं। कविता का उद्देश्य यह बताना है कि मनुष्य को नृत्य, छलांग, चलना, दौड़ना आदि जैसी अन्य गतिविधियां को करने की क्षमता के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने का विशेषाधिकार प्राप्त है। उन्हें इसके लिए आभारी होना चाहिए। इस अव-, इस अवसर से लाभ उठाना चाहिए। धन्यवाद।